Dear students, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम इंग्लिश लैंग्वेज का बहुत ही बेसिक टॉपिक, बहुत ही basic concept, parts of speech का एक पार्ट, एक हिस्सा नाउन के बारे में जानेंगे। हम समझेंगे कि नाउन क्या होता है और उसकी कितनी टाइप्स होती है, उसकी कौन-कौन सी किस्में होती है और हर किस्मों को हम ब्रीफली, शॉर्टली समझने की कोशिश करेंगे, उसके एग्जाम्पल्स को भी देखेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो के शुरू में हम देखेंगे कि नाउन क्या है, नाउन की डेफिनेशन क्या है, नाउन की मीनिंग क्या होती है। सो नाउन ऐसा वर्ड होता है जो कि किसी भी चीज़ का या किसी भी आदमी का नाम बताए। जैसे कि किसी आदमी का नाम बता रहा हो, किसी इंसान का नाम बता रहा हो, किसी जगह का नाम बताए, किसी चीज़ का नाम बताए या किसी आइडिया का नाम बताए, तो उसे हम नाउन कहते हैं। आइडिया, आइडिया का मतलब ऐसी कोई भी चीज़ जिसको कि आप अपने फाइव सेंस यानी देखना, सुनना, चखना, छूना, इसी तरह के जितने भी आपके सेंस है, फाइव सेंस जो है, तो उससे आप उसको सेंस नहीं कर सकते, उसको महसूस नहीं कर सकते। जो सिर्फ आपके दिमाग में होता है, आपके माइंड में होता है, तो उसे हम आइडिया कहेंगे। एग्जाम्पल्स में देखिए, Ayesha, Ramesh, Delhi, India, table, computer, bravery, freedom, ये सब के सब नाउन है। आयशा, रमेश ये पर्सन का नाम है, इंसान का नाम है। दिल्ली और इंडिया ये दोनों प्लेस का नाम है, जगह का नाम है। टेबल, कंप्यूटर ये दोनों थिंग का नाम है, चीज़ों के नाम है। ब्रेवरी और फ्रीडम, किसी ने अभी तक ब्रेवरी को नहीं देखा है, बहादुरी को नहीं देखा है। बहादुरी के काम को देखा है हमने कई बार, लेकिन बहादुरी को किसी ने नहीं देखा है। बहादुरी सिर्फ हमारे दिमाग में, ब्रेवरी सिर्फ हमारे माइंड में होती है, उसको हम महसूस कर सकते हैं। फ्रीडम इसी तरह आज़ादी, आज़ादी भी एक आइडिया है, इसको हमने ना देखा, ना सुना, ना चखा, ना उसको हमने टच किया। इसको हम अपने फाइव सेंस से परसीव नहीं कर सकते, फाइव सेंस से हम फ्रीडम को महसूस नहीं कर सकते। ये सिर्फ हमारे माइंड में होता है, हमारे दिमाग में होता है और इसको हम अपने दिमाग में ही महसूस कर सकते हैं। तो ब्रेवरी और फ्रीडम ये दोनों ही आइडिया है। तो ये तो थी नाउन की डेफिनेशन। नाउन की कई सब कैटेगरीज है और इंग्लिश लैंग्वेज में हम जितने भी नाउन्स आ सकते हैं तो उनको हम कई किस्मों में, कई टाइप्स में, कई सब कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, बांट सकते हैं। तो आइए इंग्लिश में नाउन्स की जितनी भी सब कैटेगरीज होती है, टाइप्स होती है, तो उनको एक एक करके देखते हैं, समझते हैं। और नाउन की जो सबसे पहली सब कैटेगरी और टाइप होती है वह है singular noun and plural noun. Singular noun और प्लूरल नाउन क्या है, तो पहले हम सिंगुलर नाउन को समझेंगे। सिंगुलर नाउन ऐसा नाउन होता है जो कि सिर्फ किसी एक ही आदमी का, किसी एक ही जगह का या किसी एक ही चीज़ का नाम बताए तो उसे हम सिंगुलर नाउन कहेंगे। जैसे mobile, orange, man, boy, home, teacher. इन पूरी एग्जांपल्स में हम देख रहे हैं कि मोबाइल का मतलब सिर्फ एक मोबाइल होता है, ऑरेंज का मतलब एक ऑरेंज, मैन का मतलब सिर्फ एक आदमी, बॉय का मतलब सिर्फ एक लड़का, होम का मतलब एक घर और टीचर का मतलब सिर्फ एक ही टीचर। तो इस एग्जाम्पल्स में जितने भी नाउन्स आ रहे हैं तो सबके सब एक ही चीज़ का नाम बताते हैं।
जबकि प्लूरल नाउन किसे कहते हैं? तो प्लूरल नाउन ऐसा नाउन होता है जो कि एक से ज़्यादा चीज़ों के या एक से ज़्यादा आदमी के नाम बताए, एक से ज़्यादा इंसानों के नाम बताए। जैसे mobiles, oranges, mens, boys, girls, teachers. In examples में हम देख रहे हैं कि मोबाइल्स का मतलब होता है कई मोबाइल, उसके आखिरी में एस लग रहा है और इसके हमको समझ में आ रहा है कि कई मोबाइल्स के बारे में हम बात कर रहे हैं, एक से ज़्यादा मोबाइल के बारे में बात कर रहे हैं। ऑरेंजेस कई संतरे, आखिरी में एस आ रहा है। मेन कई आदमी, बॉयज़ कई लड़के, गर्ल्स कई लड़कियाँ, टीचर्स कई टीचर। तो ये सब के सब प्लूरल नाउन है। प्लूरल नाउन में आपको एक पॉइंट को नोट करना है कि ऐसे नाउन जिनका हम प्लूरल उसके एंड पर एस या ई एस लगाकर बनाते हैं तो उन्हें हम रेगुलर प्लूरल नाउन्स कहते हैं। जैसे स्टूडेंट का प्लूरल आता है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि स्टूडेंट सिंगुलर नाउन है और उसके जब हम प्लूरल बना रहे हैं तो उसके एंड पर हम एस को ऐड कर रहे हैं और उसके ज़रिए एस को ऐड करने के ज़रिए हम उसका प्लूरल बना पा रहे हैं। दूसरी एग्जाम्पल देखिए, क्लास और क्लासेस। क्लास सिंगुलर नाउन है और उसके प्लूरल बनाने के लिए हम उसके एंड पर ई एस ऐड कर रहे हैं, तो क्लास का प्लूरल होगा क्लासेस। तो इन दोनों ही एग्जाम्पल्स में स्टूडेंट्स और क्लासेस दोनों ही रेगुलर प्लूरल नाउन है, यानी इनकी प्लूरल बनाने के लिए हम उनके एंड पर एस या ई एस ऐड कर रहे हैं, लगा रहे हैं। जबकि कुछ नाउन ऐसी भी आते हैं जिनकी प्लूरल बनाने के लिए उनके एंड पर हम एस या ई एस ऐड नहीं करते, एस या ई एस नहीं लगाते हैं, तो ऐसे नाउन्स को हम इर्रेगुलर प्लूरल नाउन्स कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल है कि man, men, mouse, mice, life, lives, foot, feet. In examples में देखिए मैन सिंगुलर नाउन है और उसका प्लूरल मैन आता है, माउस सिंगुलर नाउन है और उसकी प्लूरल माइस है, लाइफ सिंगुलर नाउन है और उसका प्लूरल लाइव्स है, और फुट एक सिंगुलर नाउन है और उसका प्लूरल फीट है। तो इन पूरी एग्जाम्पल्स में हम देख रहे हैं कि जितने भी सिंगुलर नाउन आ रहे हैं तो उनकी प्लूरल हम एस या ई एस उसके एंड पर लगाकर नहीं बना रहे, बल्कि उनकी प्लूरल कुछ और अलग तरीके से बन रही है। ये जितनी भी नाउन आ रहे हैं मैन, माइस, लाइव्स, फिट, तो ये सबके सब इर्रेगुलर प्लूरल नाउन्स है। नाउन की अगली सब कैटेगरी आती है common noun and proper noun. तो कॉमन नाउन क्या होता है? Common noun prefers to people, places and things in general. कि कॉमन नाउन लोगों के, जगहों के या चीज़ों के बारे में एक आम तौर पे आम अंदाज में बताता है। कॉमन नाउन ऐसे नाउन होते हैं जो कि एक पूरे ग्रुप के लिए एक ही नाउन दिया जा सकता है, एक ही नाम दिया जा सकता है। जैसे एग्जाम्पल्स है Boy, teacher, tiger, bike, car, ring. In examples में देख रहे हैं हम कि बॉय जितने भी लड़के होंगे तो हम उन सबको बॉय ही कह सकते हैं। टीचर जितने भी टीचर होंगे तो उन सबका एक कॉमन नाउन है टीचर। टाइगर जितने भी शेर हैं तो उन सब में से हर एक को हम टाइगर कह सकते हैं। बाइक जितनी भी बाइक्स है दुनिया में तो उन सबको हम बाइक ही कहेंगे। तो एक पूरे ग्रुप का, यानी बाइक का जितना भी ग्रुप है पूरी दुनिया में तो उनका एक कॉमन नाउन है। कार जितनी भी कार्स है तो उनको हम कार कहेंगे। और रिंग जितनी भी अंगूठी है, जितनी भी रिंग आती है, पूरे ग्रुप का एक अकेला नाउन रिंग है। तो कॉमन नाउन ऐसा नाउन होता है जो कि किसी भी एक आम आदमी, जगह या चीज़ के नाम को बताता है। ये एक पूरे ग्रुप के नाम को बताता है और पूरे ग्रुप में से हर इंडिविजुअल के लिए ये एक नाउन इस्तेमाल किया जा सकता है। जबकि प्रॉपर नाउन क्या होता है? तो प्रॉपर नाउन किसी ख़ास आदमी, किसी ख़ास जगह या ख़ास चीज़ के नाम को बताता है। जैसे एग्जाम्पल है कि Ahmad, Shakespeare, India, Realme, Statue of Liberty. In examples में देख रहे हैं कि अहमद किसी आदमी का नाम है, शेक्सपियर एक मशहूर राइटर का नाम है, इंडिया एक ख़ास कंट्री का नाम है, रियलमी एक ख़ास कंपनी का नाम है, स्टेच्यू ऑफ यूनिटी भी एक ख़ास चीज़ का नाम है, एक ख़ास मूर्ति का नाम है, दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति का नाम है। तो इन एग्जाम्पल्स में जितने भी नाउन आ रहे हैं तो सबके सब एक ख़ास चीज़ के नाम को बताते हैं। तो किसी ख़ास आदमी, जगह या चीज़ के नाम को बताने वाले नाउन को हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। एक पॉइंट आपको नोट करना है कि प्रॉपर नाउन ज़्यादातर हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होते हैं। जैसे इन एग्जांपल्स में भी हम देख रहे हैं कि Ahmad, Shakespeare, India, Realme, Statue of Unity, ये सब के सब कैपिटल लेटर से स्टार्ट हो रहे हैं। नाउन की अगली सब कैटेगरी आती है concrete noun and abstract noun. Concrete noun किसे कहते हैं हम? अगर कोई नाउन उसे देखा जा सकता है, सुना जा सकता है, टेस्ट किया जा सकता है, सूंघा जा सकता है या टच किया जा सकता है, यानी उसे हम अपने फाइव सेंस में से किसी एक के ज़रिए या कई के ज़रिए हम उसको सेंस कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, तो ऐसे नाउन को हम कॉन्क्रीट नाउन कहेंगे। यानी उसको महसूस करने के लिए हमें अपने फाइव सेंस का इस्तेमाल करना पड़ता है या उसको फाइव सेंस के ज़रिए हम उसको महसूस कर सकते हैं, तो ऐसे नाउन को हम कॉन्क्रीट नाउन कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल सॉन्ग, सॉन्ग को या तो हम सुन सकते हैं या देख सकते हैं या सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं, तो ये हमारे दो सेंस के ज़रिए हम इसे परसीव कर सकते हैं, तो सॉन्ग एक कॉन्क्रीट नाउन है। मूवी, मूवी भी इसी तरह हम उसे देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं, तो मूवी एक कॉन्क्रीट नाउन है। फूड, खाना, तो फूड को हम सूंघ भी सकते हैं, उसको चख भी सकते हैं, उसे देख भी सकते हैं, उसे छू भी सकते हैं, तो फूड एक कंक्रीट नाउन है। इसी तरह फ्लावर, फूल, फूल को हम देख भी सकते हैं, छू भी सकते हैं, सूंघ भी सकते हैं, तो फूल, फ्लावर एक कंक्रीट नाउन है। एयर, एयर को हम टच कर सकते हैं, हमको टच होते हुए गुजरती है हवा, हम उसको महसूस कर सकते हैं, तो एयर एक कंक्रीट नाउन है। क्लाउड, बादलों को हम देखते हैं, तो क्लाउड एक कंक्रीट नाउन है। जबकि एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है? तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन एक ऐसा नाउन होता है जिनको कि आप अपने फाइव सेंस के ज़रिए महसूस नहीं कर सकते हैं, यानी आप उसे ना देख सकते हैं, ना उसे सुन सकते हैं, ना टेस्ट कर सकते हैं, ना स्मेल कर सकते हैं उसको, ना उसकी खुशबू सूंघ सकते हैं। तो ऐसे नाउन को हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहेंगे। एब्स्ट्रैक्ट नाउन ज़्यादातर या तो कोई आइडिया होता है, कोई कॉन्सेप्ट होता है या फीलिंग होती है। जैसे एग्जाम्पल है bravery, freedom, happiness, economy, emergency. Bravery को, बहादुरी को ना हमने देखा है, ना हम उनको सुन सकते हैं, ना देख सकते हैं, ना उसको चख सकते हैं, ना उसको छू सकते हैं। तो ब्रेवरी एक आइडिया है, हमारे सिर्फ माइंड में, अपने जहन में होता है। फ्रीडम भी इसी तरह है। हैप्पीनेस हमारी एक फीलिंग होती है, हम उसको न देख सकते हैं, न सुन सकते, टच भी नहीं कर सकते, स्मेल भी नहीं कर सकते, ये सिर्फ हमारे जहन में होता है, हमारे माइंड में होता है। इकोनॉमी, इकोनॉमी क्या है? तो हमने उसे देखा नहीं है और इमरजेंसी को भी हमने देखा नहीं है। आप में से बहुत से लोगों के माइंड में ये सवाल होगा कि ब्रेवरी तो हम देखते हैं, बहादुरी किसी की देख सकते हैं, खुशी हम किसी की देख सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। हम किसी की बहादुरी को नहीं देखते, बल्कि बहादुरी के एक्ट को, बहादुरी के ज़रिए किए जाने वाले काम को देख सकते हैं। और इसी तरह हैप्पीनेस, खुशी को भी हम देख नहीं सकते, बल्कि उस खुशी की वजह से उसकी जो व्यवहार होता है, उस किसी आदमी का जो बिहेवियर होता है तो उसको देख पाते हैं, या उसके चेहरे के जो हाव भाव होते हैं तो उसको देख पाते हैं, लेकिन खुशी को हम नहीं देख पाते, उसको हम ना सुन सकते हैं, ना टच कर सकते हैं, ना स्मेल कर सकते हैं। तो ऐसा कोई भी नाउन जिसे हम अपने फाइव सेंस के ज़रिए परसीव नहीं कर सकते हैं, जो ज़्यादातर आइडिया होता है, कॉन्सेप्ट होता है या फीलिंग होता है, तो उसे हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं। नाउन की अगली कैटेगरी होती है countable noun and uncountable noun. Countable noun क्या होते हैं? तो काउंटेबल नाउन ऐसे नाउन होते हैं जिनको जनरली हम एक दो तीन की गिनती के ज़रिए गिनते हैं। जैसे एग्जाम्पल है कि स्टूडेंट, एप्पल, सिटी, कंप्यूटर। अगर हमें स्टूडेंट को गिनना हो तो हम एक दो तीन की गिनती के ज़रिए गिनते हैं। आपके टीचर्स रोज़ आपकी गिनती करते होंगे, आपको गिनते होंगे तीस स्टूडेंट, पैंतीस स्टूडेंट, बीस स्टूडेंट। एप्पल, सेबों को आप गिन सकते हैं, एक एप्पल, दो एप्पल, तीन एप्पल। सिटी, शहरों को भी हम गिन सकते हैं, एक शहर, दो शहर, तीन शहर। कंप्यूटर को भी इसी तरह गिन सकते हैं।
जबकि अनकाउंटेबल नाउन्स ऐसे नाउन्स होते हैं जिनको जनरली हम आम तौर पे एक दो तीन की गिनती के ज़रिए नहीं गिनते हैं। जो अनकाउंटेबल नाउन्स होते हैं तो उनको ज़्यादातर तौला जाता है, ज़्यादातर उनको मापा जाता है या उनको गिना जाता है, यानी उनको टेप के ज़रिए किसी और चीज़ के ज़रिए हम उनको नापते हैं। जैसे एग्जाम्पल है कि milk, water, rice, happiness, freedom. जैसे दूध, पानी, चावल, खुशी और आज़ादी। मिल्क को आप एक दो तीन की गिनती से नहीं गिनते हैं, जैसे एक दूध, दो दूध, तीन दूध इस तरह नहीं गिनते, बल्कि आप दूध को लीटर के ज़रिए मेजर करते हैं कि एक लीटर दूध, आधा लीटर दूध, दो लीटर दूध। इसी तरह पानी को भी आप एक दो तीन की गिनती से नहीं गिनते, एक पानी, दो पानी इस तरह नहीं गिनते, बल्कि आप लीटर के ज़रिए पानी को गिनते हैं। राइस, राइस को भी आप नहीं गिनते, एक चावल दो चावल इस तरह नहीं बोलते, बल्कि आप आम तौर पे उसको एक किलो चावल, आधा किलो चावल, पाव भर चावल इस तरह से गिनते हैं। हैप्पीनेस, फ्रीडम, एक खुशी दो खुशी इस तरह नहीं बोलते हम। फ्रीडम, एक आज़ादी दो आज़ादी इस तरह नहीं गिनते हम। तो ये सब के सब अनकाउंटेबल नाउन्स हैं। आप में से बहुत से लोगों के जहन में सवाल होगा कि हम राइस को तो गिनते, एक चावल का दाना, दो चावल का दाना बोलते, लेकिन आप वहाँ पे दानों को गिन रहे, चावल को नहीं। अभी तक यहाँ पे नाउन्स के जितने भी टाइप्स आए थे तो उसमें आपने देखा होगा कि हर नाउन की कैटेगरी के अगेंस्ट में उसके सामने उसके अपोजिट में एक दूसरी कैटेगरी भी थी। जैसे कॉमन नाउन के against proper noun, countable nouns के अगेंस्ट अनकाउंटेबल नाउन। लेकिन आगे की कुछ कैटेगरीज ऐसी भी है जिसके अगेंस्ट में उसके अपोजिट में कोई दूसरी कैटेगरी नहीं आती है। तो उसमें सबसे पहला है कलेक्टिव नाउन्स। कलेक्टिव नाउन किसे कहते हैं? A collective nouns names a group. किसी भी एक ग्रुप का नाम को हम कलेक्टिव नाउन कहते हैं। यानी ऐसा कोई भी नाउन जो कि कई लोगों से कई चीज़ों से मिलके बने तो उसे हम कलेक्टिव नाउन कहेंगे। एग्जाम्पल के ज़रिए से और अच्छे समझते हैं। और पहली एग्जाम्पल है क्लास। क्लास क्या होती है? क्लास में कई स्टूडेंट होते हैं और उन स्टूडेंट से मिलकर एक क्लास बनती है। तो एक स्टूडेंट के ग्रुप को हम क्लास कहेंगे। तो क्लास क्या है? एक कलेक्टिव नाउन है। इसी तरह प्राइड, तो प्राइड किसे कहते हैं? शेरों के एक ग्रुप को, शेरों के झुंड को हम प्राइड कहते हैं। तो कई शेर मिलकर एक प्राइड बनाते हैं। क्रू, क्रू किसे कहते हैं? किसी भी शिप पर काम करने वाले लोगों के ग्रुप को हम क्रू कहते हैं। तो कई वर्कर्स मिलके एक क्रू बनाते हैं। फैमिली, फैमिली में कोई एक आदमी नहीं होता है, बल्कि कई लोग होते हैं और सब लोग मिलकर एक फैमिली बनाते हैं। तो फैमिली में कई लोग होते हैं। इसी तरह जितने भी नाउन्स आ रहे हैं यहाँ पे क्लास, प्राइड, क्रू, तो ये सब के सब कई लोगों के ज़रिए मिलकर बनते हैं।
कलेक्टिव नाउन में आपको एक चीज़ नोट करना है कि a collective noun is treated as a singular noun in sentences के कलेक्टिव नाउन में अगरचे कई लोग मिले हुए होते हैं, कई इंडिविजुअल्स मिलकर एक कलेक्टिव नाउन बनाते हैं, लेकिन उसको हम प्लूरल नाउन नहीं समझेंगे, बल्कि उसे हम Grammar में, अपने सेंटेंसेस में एक सिंगुलर नाउन की तरह ही ट्रीट करेंगे, सिंगुलर नाउन की तरह ही यूज़ करेंगे। जैसे एग्जाम्पल है कि the pride goes for hunting every day, कि शेरों का झुंड हर दिन शिकार के लिए जाता है। तो प्राइड यहाँ पे अगरचे शेरों का ग्रुप है, लेकिन हम उसे एक सिंगुलर नाउन के तरह ही यूज़ कर रहे हैं। तो इसीलिए हम इस एग्जाम्पल में प्राइड के लिए गोज वर्ब का यूज़ कर रहे हैं, वर्ब का फॉर्म एस या ई एस वाला यूज़ किया जा रहा है। नाउन की जो अगली टाइप है वो है कंपाउंड नाउन। कंपाउंड नाउन ऐसा नाउन होता है जो कि दो या दो से ज़्यादा वर्ड से मिलकर बनता है। जैसे एग्जाम्पल है bus stop, mother in law, sunset, washing machine. इन पूरी एग्जाम्पल्स में देख रहे हैं कि नाउन एक ही है, बस स्टॉप एक नाउन है, लेकिन दो वर्ड बस और स्टॉप दोनों से मिलकर बना है। मदर इन लॉ ये भी एक सिंगुलर नाउन है, लेकिन तीन वर्ड से मिलकर बना है, मदर, इन और लॉ से। सनसेट, सनसेट भी दो वर्ड से मिलकर बना हुआ वर्ड है, सन और सेट से। वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन भी दो वर्ड से मिलकर बना हुआ एक नाउन है, वॉशिंग और मशीन से। तो ऐसे नाउन जो कि दो या दो से ज़्यादा वर्ड से मिलकर बनते हैं तो उन्हें हम कंपाउंड नाउन कहते हैं। कंपाउंड नाउन के सिलसिले में आपको एक चीज़ नोट करना है कि there are three forms of compound noun. Compound noun की तीन तरह की शक्लें हो सकती है, तीन तरह से वो हो सकते हैं। पहला ये कि ऐसे कंपाउंड नाउन होते हैं जिनके के बीच में एक स्पेस होता है, यानी दो वर्ड से मिलकर बन रहा है तो दोनों वर्ड्स के बीच में एक स्पेस आएगा। जैसे बस स्टॉप, तो बस स्टॉप में हम देख रहे हैं कि बस और स्टॉप इन दोनों के बीच में स्पेस है। कंपाउंड नाउन की जो दूसरी टाइप और दूसरा फॉर्म हो सकता है कि कुछ नाउन ऐसे आते हैं कि जिन वर्ड से मिलकर बनते हैं तो उन वर्ड्स के बीच में एक हाइफन आता है, यानी एक डैश आता है। यहाँ पे आप दो ब्रैकेट के बीच में देख रहे हैं कि हाइफन किसे कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल है कि मदर इन लॉ, तो मदर इन लॉ तीन वर्ड से मिलकर बना हुआ एक वर्ड है और हर वर्ड के बाद में आप देख रहे हैं कि एक हाइफन लगा हुआ है। तो मदर के बाद में एक हाइफन है, इन के बाद में एक हाइफन है। और कुछ कंपाउंड नाउन ऐसे आते हैं कि जिनके बीच में ना तो कोई स्पेस होता है ना ही कोई हाइफन होता है। जैसे सनसेट, तो सनसेट में हम देख रहे हैं कि सन और सेट दो वर्ड से मिलकर बना हुआ एक वर्ड है, एक कंपाउंड नाउन है, लेकिन इन दोनों ही वर्ड्स के बीच में ना स्पेस है ना ही हाइफन है। और कंपाउंड नाउन भी इंग्लिश Grammar में या इंग्लिश सेंटेंसेस में एक सिंगुलर नाउन की तरह ही यूज़ किए जाते हैं, अगरचे वो कई वर्ड से मिलकर बनते हैं। तो कंपाउंड नाउन को भी हम अपने सेंटेंसेस में एक सिंगुलर नाउन की तरह ही ट्रीट करेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के मदद से आप लोगों ने समझ लिया होगा कि नाउन किसे कहते हैं, और नाउन की जितनी भी टाइप्स आते हैं तो उनको भी आपने अच्छे से समझाऊंगा। अगर फिर भी आप लोगों का कोई डाउट या क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव, एजुकेशनल और इंग्लिश लैंग्वेज से रिलेटेड वीडियोस के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। I will see you in my next video.